दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे constipation यानी कब्ज के बारे में, ये क्या होता है, इसके लक्षण क्या हैं और इसके treatment के तौर पे हम कौन-कौन सी मेडिसिन यूज़ करते हैं। तो चलिए आज का वीडियो देखते हैं। स्टूल का हार्ड हो जाना या डिफ़िकल्टी से बाहर आना या कभी-कभार नहीं आना, इसे हम constipation कहते हैं। constipation होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे भोजन में फाइबर की कमी होना, पानी की कमी, खाने में फल और सब्जियों की कमी, एक्सरसाइज ना करना या ज़्यादा चिंता करने से कब्ज की बीमारी हो सकती है। नेक्स्ट हम इसके साइन एंड सिम्टम्स की बात करें तो मीन्स इसके कौन-कौन से लक्षण हो सकते हैं। इसमें स्टूल सही से पास नहीं होता है, पेट में मरोड़ और दर्द होता है, पेट में स्वेलिंग हो जाती है। अगर बहुत दिनों तक स्टूल पास ना हो तो शरीर में पॉइजन की भी संभावना बढ़ जाती है। नेक्स्ट हम इसके treatment की बात करें तो constipation से बचने के लिए फाइबर वाले भोजन खाना चाहिए, ज़्यादा पानी पिएं। अगर किसी भी प्रकार की दवा के कारण constipation हो रहा है तो दवा को तुरंत बंद कर दें। और इसके इलाज में हम टैबलेट डल्कोफ्लेक्स, जिसमें बिसाकोडाइल का कंपोजिशन होता है, जिसको हम दो गोली रात में सोते टाइम गुनगुने पानी के साथ खाते हैं। इसके अलावा लूज सिरप, जिसमें लैक्टुलोज सॉल्यूशन का कंपोजिशन है, जिसे हमें रात में सोते वक्त दो चम्मच पीना चाहिए। इसके अलावा लिक्विड पैराफिन, इसे भी रात के समय दी जानी चाहिए। अगर आपको constipation हरदम रहता है तो इसबगोल या पेट सफ़ा का उपयोग किया जा सकता है, लेकिन किसी भी एक लैक्सेटिव को लंबे समय तक कभी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, उसे समय-समय पर बदलते रहना चाहिए। अगर किसी पेशेंट को हाइपोथायरॉयडिज्म है तो उस पेशेंट में कब्ज जो है वो आम बात होती है, इसलिए अपने थायराइड लेवल और टीएसएच के लेवल को नॉर्मल रखना चाहिए। I think ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।